Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। आज हम ये वीडियो लेके आए हैं आपके लिए Uttarakhand PCS की syllabus, strategy and book list के बारे में बताने के लिए। और अगर इससे पहले वाली वीडियो आपने नहीं देखी हो जो हम लेके आए थे जब नोटिफिकेशन आया था, तो आपको जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ पहले वो वीडियो आप देख लीजिएगा, जिससे आपके जो भी क्वेश्चंस हों वो वहाँ पे आपका थोड़ा सॉल्यूशन मिल जाए उन क्वेश्चंस का, ठीक है। तो डायरेक्ट बात करते हैं हम Pattern पे। और उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा और प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि क्या कमी रह गई है और क्या आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही या नहीं रही, ठीक है। फर्स्ट बात कर लेते हैं कि Pattern क्या है Prelims का। जैसे कि पहले बताया था आपको कि जीएस में होते हैं 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स के, और सी सेट में होते हैं आपके 100 क्वेश्चन 150 मार्क्स के ही होते हैं। आपको क्वालिफाई करना होता है 33%, मतलब आप 50 प्लस मार्क्स ले आइए तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे। और नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें वन फोर, ठीक है, zero point two five marks की नेगेटिव मार्किंग होती है। मतलब अगर आपने कोई चार क्वेश्चन गलत किए हैं तो आपका जो एक सही क्वेश्चन है वो चला जाएगा, उसके साथ उसके मार्क्स कट जाएंगे। 2021-22 तो देखिए 21 में नोटिफिकेशन आया था और 22 में पेपर हुआ था इसका और 23 में इसका मेंस हुआ था, जो कि मैंने दिया था मेंस। और इसमें ninety one three point three marks U R का कट ऑफ गया था जनरल कैटेगरी का। आपको अलग-अलग वेबसाइट्स पे अलग-अलग मिलेगा, किसी पे 93 मिलेगा कट ऑफ, किसी पे 94, क्योंकि ये जो रिजल्ट था वो 3-4 बार रिवाइज हुआ था। बच्चे कोर्ट में चले गए थे, किसी को मतलब एक क्वेश्चन के मार्क्स मिले, कभी किसी को कोई कैटेगरी उसमें इंक्लूड हुई रिजल्ट में, तो ये इसलिए जो फाइनल जो कट ऑफ आया था वो ये आया था 91.3 मार्क्स, ठीक है। मतलब कि 92 क्वेश्चन अप्रॉक्स जिसके सही थे वो सेलेक्ट हो गया था, उसने मेंस लिखा था, ठीक है। और वैसे तो Syllabus हमने इससे पहले वाली वीडियो में प्रोवाइड किया हुआ है, लेकिन अभी हम आगे देखेंगे Strategy के टाइम पे। देखिए जी एस वन में वही Syllabus है जैसे कि हर स्टेट PCS में होता है, history, geography, polity, economy, environment and ecology, science, Uttarakhand का जीके, करंट अफेयर जो कि national current affair plus Uttarakhand का current affair. G S two C SAT की बात करें तो देखिए इसमें इजी होता है, इतना कुछ आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। सिर्फ इसके सॉल्व कर लीजिएगा, पास के 2-3 साल के जो पेपर हुआ था 2012 में, 16 में, 21 में, वो कर लीजिएगा। और अगर आप चाहें तो 5 साल के पेपर UKPCS के भी कर लीजिएगा, सी सेट के, आपका आराम से क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है। इस Strategy क्या है इसकी, देखिए आप मुझ पर ट्रस्ट करिए, अभी तक जो है Uttarakhand PCS का जो Pattern है वो 100% वन लाइनर है, ठीक है। ठीक है, हम मानते हैं कि इस वाले पेपर में थोड़ा सा चेंज हो जाएगा चौबीस वाले में, तो हम मान लेते हैं कि 90% वन लाइनर है।
And trust me sixty plus question GS के आप सिर्फ और सिर्फ लूसेंट जी के मतलब कि ज़्यादा ही कर सकते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका रहता है? हिस्ट्री का, पॉलिटी का एंड साइंस का रहता है, ठीक है। तो लूसेंट तो भाई खरीद लो आप, अगर कोई भी आप स्टेट पीसीएस दे रहे हो तो खरीद लो। हाँ, UKPCS में थोड़ा सा रिलेवेंस थोड़ा सा कम हो गया है लूसेंट का, लेकिन Uttarakhand PCS में अभी भी बना हुआ है, आप ले लीजिएगा लूसेंट जीके की, ठीक है, अच्छे से। और क्या लेना है, देखिए लूसेंट जीके और एक पीवाईक्यू की बुक जो अभी हम आगे आपको बताएंगे कौन सी बुक अच्छी रहेगी। Uttarakhand की जीके की बुक जो कि हम आपको बताएंगे अभी। देखिए अगर आप लूसेंट का जीके कर लेंगे और पीवाईक्यू कर लेंगे तो आपको नाइन्टी सिक्स हंड्रेड क्वेश्चन पक्के हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए Uttarakhand का जो जीके बुक होगा ना, Uttarakhand का जीके वो भी तो रिपीट हो रहा है ना पीवाईक्यू बुक से, तो इसलिए इतना नाइन्टी प्लस क्वेश्चन आपके हो जाएंगे और उससे आपको बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा, ठीक है। और इसमें करंट अफेयर के क्वेश्चन तो हमने ऐड ही नहीं किए हैं। करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, जैसे अवार्ड हो गया, अपॉइंटमेंट हो गया, आप अच्छे से क्लियर कर जाएंगे कट ऑफ, ठीक है। वैसे तो इसका Syllabus वही है, ठीक है, जैसे होता है स्टेट पीसीएस में, लेकिन इसके ना क्वेश्चंस पूछने का तरीका थोड़ा सा अलग है, वही वन लाइनर टाइप, तो इसलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे। देखिए जो हिस्ट्री है आप सिर्फ और सिर्फ लूसेंट से पढ़िए और कहीं से मत पढ़िए। और उसमें जो टेबल्स है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, टेबल्स बहुत अच्छे से देखिएगा, ठीक है। इनफैक्ट एंशिएंट मिडिवल से डायरेक्ट क्वेश्चन, modern history से सबसे डायरेक्ट क्वेश्चन आए थे लूसेंट से। If you are a UPSC aspirant तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स पर ध्यान दीजिए, ठीक है, और अपने जो भी आप सोर्स पढ़ रहे हैं उससे, और लूसेंट भी देख लीजिए आप प्लीज़। लूसेंट को बिल्कुल लाइटली मत लेना। इनफैक्ट लूसेंट तो UPSC वाले बच्चे भी पढ़ते हैं, UPSC के क्वेश्चन, क्योंकि हिस्ट्री बहुत अच्छे से कवर कर रखा है उन लोगों ने, फैक्ट्स वगैरह जो है बहुत अच्छे से कवर रखे हैं। हर साल एक दो क्वेश्चन आता ही आता है UPSC में भी हिस्ट्री से। देन पॉलिटी, पॉलिटी में देखिए अगेन मैं बता-, बोलूँगी आपको कि अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो आपके लिए लूसेंट से अच्छी कोई बुक नहीं हो सकती। फैक्ट्स पढ़िए, फैक्ट्स में आके शेड्यूल्स आ गया, पार्ट्स आ गए कॉन्स्टिट्यूशन के, fundamental right, DPSP, constitution part जहाँ कहाँ कौन कौन सी कंट्री से लिए गए हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल जैसे कि फंडामेंटल राइट्स में कौन से हैं, डीपीएसपी में कौन से हैं, president, parliament, constitution and non constitutional body, इन सब में से अगर आपके बीस क्वेश्चन आ रहे हैं ना पॉलिटी में, इन्हीं में से घूम जाएंगे आपके बारह, तेरह से चौदह क्वेश्चन, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन घूमते हैं। तो आप लूसेंट पढ़ लीजिएगा अच्छे से। और अगर आप UPSC एस्पिरेंट हैं या आप ऑलरेडी प्रिपरेशन में हैं, कोई और एग्जाम की तैयारी करें, तो इससे अच्छी बात नहीं हो सकती। बेसिकली मैं उनको बता रही हूँ जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, तो लूसेंट से अच्छी बुक उनके लिए कुछ नहीं हो सकती, ठीक है। अच्छे से हो जाएगा, ये मत सोचना कि यार एक ही बुक में क्या हो जाएगा, बस वही बुक पढ़ो अच्छे से। देन बात करते हैं ज्योग्राफी प्लस इन्वायरमेंट की। देखिए ज्योग्राफी ना आप सिर्फ पढ़िए एनसीईआरटी की क्लास इलेवेंथ, क्लास इलेवेंथ की जो एनसीईआरटी है ना उसी से पढ़ो। उसमें देखो आपका रिवर्स है, रिवर्स कवर हो जाएगा, वेजिटेशन, ओशियन, क्लाइमेट, सॉइल सब उससे कवर हो जाएगा। नेशनल पार्क जो आपकी है ना टेबल वगैरह मिल जाती है, अवेलेबल रहती है आपको, स्टेट वाइज नेशनल पार्क देख लो। और उसमें ये भी देख लो कि कौन से स्टेट के पास सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क है, कौन से स्टेट के पास कम है, कौन सा बड़ा है नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी छोटी है, ये सब देख लो, ठीक है। और अगर रिसेंटली कोई वेटलैंड साइट्स वगैरह न्यूज़ में है तो वो भी देख लेना। ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं डायरेक्ट, कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इंपॉर्टेंट एक्ट जैसे कि जैसे कि air pollution, water pollution, biodiversity act हो गया, जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था। मोस्टली ना ये लोग फैक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं। तो जैसे कि लास्ट ईयर पूछ लिया गया था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कि एयर पॉल्यूशन एक्ट कब आया था, ठीक है। फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, हिमालयाज हो गए, पासिस हो गए, अरावली और जो हिल रेंजेस वगैरह हैं वो आप कर लीजिए एनसीईआरटी से या डायरेक्ट आप गूगल से भी कर सकते हैं और आपको Lucent में भी मिल जाएगा, इससे अच्छा और कुछ हो ही नहीं सकता। रिवर्स जो होती है वर्ल्ड की जो न्यूज़ में रहती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो, और कौन सी सिटीज़ उनके बैंक पर सिचुएटेड है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। Mountains, Andes, Alps, Rockies etcetera, इस पे लास्ट टाइम आया था, एंडीज पे क्वेश्चन आया था, एंडीज या एल्प्स पे था, ठीक है। पोर्ट्स ऑफ इंडिया, और अगर कोई रिसेंटली न्यूज़ में है पोर्ट्स तो उसमें आ जाते हैं क्वेश्चन। और अभी जैसे रशिया यूक्रेन हो गया, इसराइल पैलेस्टीन, इस सब पे थोड़ा सा वो है न्यूज़ में है ये चीज़ें, तो वहाँ का आप मैप देख लीजिए, कौन सी रिवर है वहाँ पे, कौन सा पोर्ट है, कौन सी सिटीज़ हैं इंपॉर्टेंट, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट, ठीक है। मिनरल्स, आप इंडियन स्टेट कौन सा लीड कर रहा है, टॉप प्रोड्यूसर एग्रीकल्चर वगैरह में, वो सब मिनरल एंड एग्रीकल्चर में और वर्ल्ड में। जैसे आप स्टेट पीसीएस का होता है ना, जैसे यूपी UKPCS में भी आप पढ़ते होंगे वैसे ही आता है वो डायरेक्ट, ठीक है। आइलैंड्स, ले, लेक्स, रिवर्स जो है इंडिया की और वर्ल्ड की, कौन सी लार्जेस्ट है, कौन सेकंड लार्जेस्ट है, कौन सा लॉन्गेस्ट है, कौन सा, मतलब इस तरीके से पूछते हैं, तो वही इंपॉर्टेंट है इस तरीके से, ठीक है। सेंसस और फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट से आते हैं आपके तीन से चार क्वेश्चन, ठीक है। नेशनल और यूके दोनों से मतलब जबकि ज़्यादा ही आ जाते हैं, तीन चार से कभी-कभी ज़्यादा भी आ जाते हैं, बट तीन से चार क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है साइंस। साइंस अगेन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सिर्फ और सिर्फ Lucent से पढ़िए, और अगर पचास पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं, सॉरी पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको दस डायरेक्ट मिल जाएंगे Lucent से, बाकी कुछ आपके पी वाई क्यू से हो जाएंगे कवर, प्रीवियस ईयर पेपर से, बहुत ज़्यादा लोड लेने वाली बात नहीं है। केमिस्ट्री अगर आप करना चाहें, अगर आप Lucent में आपको थोड़ा लग रहा हो कि टाइम लग रहा है, तो पौने तीन घंटे की वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे पड़ी हुई है, अलग अलग वीडियोस भी पड़ी हुई हैं बारह लेक्चर्स की, दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट की, आप वहाँ से देख लीजिएगा, उसमें सब कुछ कवर है। घटना चक्र के क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर मतलब जो भी घटना चक्र के क्वेश्चंस वगैरह हैं, और पूरा एनसीईआरटी के फैक्ट्स भी हमने उसमें दे रखे हैं, तो आप उसमें से पढ़ लीजिए, ठीक है। और देखिए ये मेरा पेपर है जो मैंने दिया था 2021 में वाला जो पेपर हुआ था ना 22 में, वो है ये। देखिए डायरेक्ट क्वेश्चंस आए हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे क्वेश्चंस आए हैं। वन लाइनर ही आए हैं कि जो हिंदी वर्जन है नेशनल एंथम का, जन जनगण मन, वो कब अडॉप्ट हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, ठीक है। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कब इस्टेब्लिश हुआ है, चेयर कौन करता है जोनल काउंसिल को, ठीक है। और पंचायत अगर डिवॉल्व हो गई, डिसॉल्व हो गई तो इलेक्शंस कितने महीने में हो, होने एंटी डिफेक्शन लॉ एक्ट के कौन सा मतलब वो आता है, शेड्यूल आता है कॉन्स्टिट्यूशन का। लोकसभा जो है पैक में कितने मेंबर्स होते हैं उसमें लोकसभा के पब्लिक अकाउंट कमेटी में। तो ऐसे देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन है ना, कांग्रेस ने डिक्लेयर किया था कंप्लीट इंडिपेंडेंस, तो कब किया था। रिसेंट जो वन हंड्रेड से लेके अभी तक जितने भी अमेंडमेंट हुए ना, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जितने भी एक सौ, एक सौ छः, एक सौ सात तक हुआ है, वो आप देख लीजिएगा उसमें क्या क्या एस्टैब्लिशमेंट हुआ है। बहुत क्वेश्चंस आते हैं, जैसे इसमें पूछ लिया गया था कि एनसीबीसी का एस्टैब्लिशमेंट कौन से उस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो स्टेटस दिया गया था वो कौन से उसमें दिया गया था, ठीक है। Tenure member of state legislative assembly क्या होता है, ये सारे क्वेश्चंस आपको उसमें मिल जाएंगे Lucent में, ठीक है। सिविल सर्विसेज डे, ये आपको आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन उसमें आ जाएगा इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स में, ठीक है। सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन कब स्टैब्लिश हुआ था, अब जैसे मैंने आपको बताया डायरेक्ट आ गया था question. Air prevention and control of pollution act कब स्टैब्लिश हुआ था, कब आया था, ठीक है। Seats in Rajya Sabha, name of state, ये सब आपको Lucent में मिल जाएगा। तो अभी मैंने आपको बोला कोई लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Uttarakhand से भी ना डायरेक्ट मतलब क्वेश्चन आते हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन है ना, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो इसमें बहुत हंगामा हुआ था, तभी एक बार रिजल्ट और अमेंड हुआ था, क्योंकि उन्होंने कोई और कोई उसमें पेपर में इसको सही मान लिया था और बाद में इसको गलत मान लिया था इस वाले पेपर में, तो बच्चे कोर्ट में पहुंच गए थे कि ऐसे कैसे एक क्वेश्चन के दो आंसर कैसे हो सकते हैं, और आप जो एक लीगल ये वाला जो एक्ट है उसी को आप कैसे गलत मान रहे हो। तो ये फिर से रिजल्ट हो गया था इस पे, इस वाले क्वेश्चन पे हुआ था आई थिंक, ठीक है। नहीं ये वाला तो सही है, इस वाले क्वेश्चन पे हुआ था। देखिए एक बिल्कुल ये सारे क्वेश्चंस ना आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में डायरेक्ट मिल जाएंगे कि ये वाला क्वेश्चन भी मिल जाएगा, ठीक है। लोकसभा मेंबर्स कितने हैं, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में किसी ना किसी में मिल जाएगा। अभी हम बुक करेंगे डिस्कस, कौन सी बुक मुझे अच्छी लगी वो मैंने मंगाई हुई है, ठीक है। ये भी देखिए आपको ये नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, ये सारा सब, ये जैसे मान लीजिए आपको वन लाइनर आप नहीं बोल सकते, वन लाइनर ही है एक तरीके से ये, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन उसमें से है, Lucent से है, मे भी शायद मेरा गलत हो गया है।
इकोनॉमी भी ज़्यादा मतलब इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप प्रिपरेशन में हैं तो बहुत ज़्यादा सिंपल से क्वेश्चन आते हैं। देखिए इन्फ्लेशन पे आ गया, ऑपरेशन ऑफ करेंसी पे आ गया, ठीक है, और नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन। अच्छा, इसमें फाइव ईयर प्लान पे ना दो क्वेश्चन आए थे, तो फाइव ईयर प्लान मैंने अभी बताया हुआ है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो क्वेश्चन आए हुए हैं फाइव ईयर प्लान पे डायरेक्ट। इकोनॉमी में ना जैसे कि UKPCS में भी आता है बहुत, मतलब अल्टरनेट ईयर्स पे क्वेश्चन आता है और काफ़ी अच्छे चांसेस होते हैं। जैसे कि ये है जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स कब हुआ था, इस ये UKPCS का पी वाई क्यू है, ठीक है, और उत्तराखंड का भी आपको किसी ना किसी पेपर में मिल जाएगा ये। और रिसेंटली ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या रैंक है, जेंडर इक्वलिटी इंडेक्स है, ये सब है, और जेंडर गैप है, और कौन सा होता है वो हंगर, हंगर इंडेक्स है। सारे जो इंडेक्स है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, खासकर पॉवर्टी और एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड। ये देखिए, ये है who is known as the father of genetics, direct Lucent से पूछा है आपका, साइंस से क्वेश्चन है ये। और रामसर साइट बहुत इजी क्वेश्चन है। नोबेल प्राइज़ से देखिए 102 क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो जो भी न्यू हुए हैं नोबेल प्राइज़ डिक्लेयर वो आप ज़रूर करिएगा, ठीक है। और देखिए यह है कॉन्फ्रेंस से क्वेश्चन आया है, जो भी रिसेंटली सी ओ पीज हुए हैं कहाँ पे हुए हैं और आने वाले दो सालों में कहाँ पे होने वाला है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, in which year VAT was introduce in Uttarakhand, ये डायरेक्ट पी वाई क्यू से लिया गया था, लेकिन मेरा गलत हो गया था क्योंकि उस टाइम ना मैंने इतना पी वाई क्यू किए नहीं थे, बस जो है डायरेक्ट साइट से जो हुए थे लास्ट के दो साल, दो तीन साल में जो पेपर हुए थे वो मैंने करा दिए थे प्रिंट और वही देखे थे, उसमें से भी काफ़ी क्वेश्चंस फंस गए थे। वैसे ये सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे Lucent में, डायरेक्ट डायरेक्ट मिलेंगे ये क्वेश्चंस, ठीक है। ये गेट वाला जो क्वेश्चन है आप चाहे तो छोड़ देना, ये थोड़ा सा वैसा रहता है, टिपिकल रहता है, मैंने तुक्के ही लगाए थे इसमें। अच्छा, इसमें ना मैंने आपको ये बताना भूल गई कि कंप्यूटर भी आता है इसमें, तो जो बेसिक कंप्यूटर अगर आपने पढ़ा हो आर ओ ए आर ओ वगैरह में किसी ना किसी पेपर में आता है, तो उससे रिलेटेड भी इसमें आते हैं तीन से चार क्वेश्चन। तो बेसिक कंप्यूटर जो नॉलेज वो भी कर लीजिए, आपके पास जो भी नोट्स वगैरह हो वो कर लीजिएगा। अगर आपके पास नहीं है तो मैं करा दूँगी, और आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हाँ ज़रूरत है, ज़्यादा नहीं है, छः से सात पेज के नोट्स हैं, बेसिक हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। अब बात कर लेते हैं देखिए इकोनॉमी। इकोनॉमी मैंने आपको बताया कि जो बजट होता है रिसेंट का जो भी बजट आया होता है, इकोनॉमिक सर्वे आया होता है दोनों का, नेशनल का और उत्तराखंड का, इससे आपके आते हैं लगभग, इससे भी आ जाते हैं आपके चार से पाँच क्वेश्चन, ठीक है, दोनों के मिला के।
और इजी होता है, जैसे अभी मैंने आपको दिखाया क्वेश्चंस, टाइप ऑफ टैक्स हो गया, G D P, G N P, W P I, C P I, R R banks, banks के ना इस्टेब्लिशमेंट के इंपॉर्टेंट ईयर्स जरूर याद कर लीजिएगा। फाइव ईयर प्लान बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इंपॉर्टेंट रिपोर्ट हो गई, ठीक है। पॉवर्टी और एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड डाटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कौन सी पॉवर्टी है, types of poverty, type of employment, और स्कीम्स, कुछ स्कीम्स हैं जैसे कि आपकी नेशनल हेल्थ मिशन हो गया, आवास योजना हो गया, ठीक है, और जितने भी कुछ जो इम्पोर्टेंट चल रही है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है, प्रधानमंत्री जनधन योजना कब लॉन्च हुई है, वो इस तरीके से ये सब आपको डाटा उसमें Lucent में भी मिल जाएगा, अगर आप देखना चाहें तो Lucent में मिल जाएगा। अब बात करते हैं उत्तराखंड स्पेशल की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और उत्तराखंड स्पेशल में बोला है कि 25% क्वेश्चंस आएंगे आपके Prelims में, ठीक है, और 40% आएगा मेंस में। और Prelims का 150 क्वेश्चंस का आपका लगभग हो जाता है, लगभग लगभग 38 टू 40 क्वेश्चंस हो जाता है आपका उत्तराखंड का। डायरेक्ट बोला है आपका जो है लीगल प्रोसेस हुआ था उसमें बोला था कि कम से कम 25% तो आना ही चाहिए, क्योंकि उत्तराखंड के बच्चों का लॉस नहीं होना चाहिए। तो Prelims में 25% है और 40% है मेंस में। अब कहीं कहीं ये लोग बोल रहे हैं कि 1/3 क्वेश्चन आएंगे Prelims में। मैंने वो डाटा निकालने की कोशिश की बट मुझे नहीं मिला। लेटेस्ट का जो डाटा वो यही है, 25% है। तो देखिए कितना ही मान लीजिए आप फिफ्टी, फिफ्टी तक तो क्वेश्चन आएंगे इससे उत्तराखंड स्पेशल से, दैट्स इट. तो इसलिए आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, खासकर उत्तराखंड का जीके। उत्तराखंड का जीके पढ़ लो और अभी पीवाईक्यू की, की जो बुक है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, वो कर लो। उसमें करीब 500 क्वेश्चंस हैं उत्तराखंड स्पेशल। बस इससे आगे करने की आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप कुछ भी ना कर पाओ ना तो अभी मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगी, आप सिर्फ वही कर लेना। उत्तराखंड से अगर आ गए ना 50 क्वेश्चन, मतलब अगर 40 क्वेश्चन आ रहे हैं जीके से, 10 क्वेश्चन करंट से आ रहे हैं, तो आपके 30 से पैंतीस क्वेश्चन कहीं बाहर नहीं जाएंगे, उन्हीं में क्वेश्चन में से आएंगे। देखिए जो बुक है ना, बुक है कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी ऑफ उत्तराखंड, किसकी है? हिमांशु कफालतिया जी हैं, ये हैं 2016 के टॉपर यूपी Uttarakhand PCS के, ठीक है, 2016 के टॉपर है, इन्होंने लिखी है। लिंक आपको मिलेगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। ये देखिए बहुत अच्छे से दे रखा है, मैंने देखा था जैसे state symbol of Uttarakhand, state profile, इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आएंगे आपके। और उत्तराखंड का जो हिस्ट्री है ना उसमें बहुत अच्छे से दे रखी है चीज़ें, नेचुरल वेजिटेशन, खासकर हिस्ट्री और ज्योग्राफी तो आप बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आपका आता है इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट में आप फॉरेस्ट कवर अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, और जो भी बायोडाइवर्सिटी नेशनल पार्क वगैरह है ना, national park and wild life sanctuary, national park and wild life sanctuary से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि कौन सा कब इस्टेब्लिश हुआ है, और जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वगैरह में हुए हैं ना इंक्लूड, वो कौन से ईयर में हुए हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है वहाँ से, ठीक है।
देखिए इसमें ना रिसेंट का उत्तराखंड का बजट भी दे रखा है 2024-25 का, ये मुझे बहुत सही लगा कि बिल्कुल इन्होंने अपडेट करके रखा हुआ है। ये मैंने अभी मंगाई है दो तीन दिन पहले ही आप लोग के लिए, और एक्चुअली इससे पहले तो मैंने कोई बुक नहीं ली थी, मैंने डायरेक्ट यूट्यूब से प्रिपरेशन की थी और मैंने अब अभी आपको नोट्स भी दिखाऊंगी अपने, और काफ़ी अच्छा फंस गया था उसमें से, ठीक है, क्योंकि उस टाइम इतना कुछ पता नहीं था और मैंने तो सिर्फ जो मेरा जनरल था UPSC कर रही थी मैं, UKPCS एंड UPSC, उसी के भरोसे देख के आई थी और काफ़ी अच्छे मार्क्स बन गए थे, हंड्रेड के आसपास क्वेश्चन सही हो गए थे, ठीक है। देखिए इसमें ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ऊपर वाले पार्ट में आप उत्तराखंड बजट देख लेंगे, और ये वाला जो पूरा पार्ट है ना कल्चर वाला, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी में से आपको पाँच पाँच छः क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग के स्टेट प्रोफाइल वगैरह ऑफ हिस्ट्री, ज्योग्राफी और ये वाला पार्ट बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। ये देखिए ये ये फर्स्ट जो है ना स्टेट प्रोफाइल में, इसी में से बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन इसमें से हर बार देखने को मिलते हैं डायरेक्ट डाटा में, तो ये बहुत अच्छे से करना है। स्टेट बर्ड क्या है, कब कब अडॉप्ट हुआ, मतलब स्टेट बर्ड कब आया था ये भी आपको पता होना चाहिए। इसमें आई थिंक दिया नहीं है कि कब आया था, ठीक है। और ये पूरा डेट ऑफ फॉर्मेशन बताया है, फीमेल्स कितनी है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है ये। इस बुक में ना छोटी छोटी टेबल्स दे रखी हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि इसमें दे रखी है, बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ फैक्ट्स, और हर चैप्टर के बाद आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स मिल जाएंगे, उनको तो बिल्कुल मतलब रट लीजिएगा आप, ठीक है, बिल्कुल रट लीजिएगा ये वाले फैक्ट्स को। हर चैप्टर के बाद या हर चैप्टर के बीच में ऐसे आपको फैक्ट्स मिल जाएंगे वन लाइनर, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। जैसे बोल देते हैं पीरियड ऑफ जात चंद को golden period golden period of Kumaon. एक हाथिया देवल नियर कहाँ पे है, थाल पिथौरागढ़ किसने बिल्ड किया था, बाज बहादुर चंद ने। और ये किसका मॉडल है, मतलब based on model of Kailash temple. देखिए ना कितने इंपॉर्टेंट डाटा है, तो ये बहुत अच्छे से करने हैं आपको। हर चैप्टर में ऐसे देखिए टेबल दे रखी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और हर चैप्टर के एंड में आपको ये फैक्ट ये मिल जाएंगे। ये टेबल ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खातवा फेस्टिवल। हाँ मैं ये बोल रही थी आप लोगों को, देखिए अगर आप कुछ भी नहीं करना चाह रहे हैं ना, तो ये थाउजेंड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दे रखे हैं इसमें page number five two three random facts में, ठीक है, ये पढ़ लो। और उसके बाद अभी हम पी वाई क्यू वाली बुक देखेंगे, उसमें उत्तराखंड के लगभग 500 क्वेश्चन है, बस वो कर लो। 1500 क्वेश्चन लगभग मान लो, चलो हज़ार ये हैं और 500 चलो रिपीट हो रहे हैं तो हज़ार ही मान लीजिए, हज़ार क्वेश्चन आप उत्तराखंड पे कर लेंगे तो आपका एग्ज़ाम जो है और आपका बेसिक पे बहुत अच्छा कमांड है, ऑलरेडी आप प्रिपरेशन में हैं जो कर रहे हैं, तो आपका जो एग्ज़ाम है वो कोई भी क्लियर होने से नो ही नहीं रोक सकता, ठीक है।
देखिए मैंने लिंक्स जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड करा दिए हैं और मैं अपने नोट्स दिखा देती हूँ आप लोगों को। मैंने तो ये मतलब उस टाइम उससे किया था, सारा यूट्यूब से किया था और काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस फंस गए थे इसमें से, ठीक है। ये पूरा पॉलिटी का डाटा है, देखिए पूरा पॉलिटी है ये, ठीक है। ये हिस्ट्री है पूरा, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन फंस गए थे इसमें से। People movement in Uttarakhand, geography आ गया पूरा आपका, ठीक है। Types of UK, passes of UK, ठीक है, पासेस ऑफ उत्तराखंड, और रिवर्स, रिवर्स हो गई है पूरी, सिटीज़ कौन कौन सी हैं बैंक में, लेक्स कौन सी हैं, पॉन्ड्स और इरिगेशन सिस्टम, ठीक है, फॉरेस्ट, ठीक है, forest in Uttarakhand, forest survey वगैरह आ जाता है इसमें आपके, नेशनल पार्क, ठीक है, नेशनल पार्क जो मैंने आपको बताया ना कौन सा स्मॉलेस्ट है कौन सा वो है, पूरा इसमें दे रखा है। फॉरेस्ट मूवमेंट कौन कौन से हैं वो भी हैं, देखिए फॉरेस्ट मूवमेंट, ठीक है। तो अगर आप लोग बोलेंगे तो हम लेके आ सकते हैं, दस से पंद्रह मिनट की दस से बारह वीडियोस होंगी। आई थिंक मुझे लग रहा है ढाई तीन घंटे में होना हो जाना चाहिए पूरा इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उत्तराखंड के। बट गाइस तभी होगा जब आप करेंगे, मुझे एटलीस्ट इस वीडियो की रीच बढ़ा दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड प्लस लाइक कीजिए और एटलीस्ट इतने ही तो कमेंट कर दीजिए कि मैम हाँ चाहिए वीडियो, बिल्कुल करिए। पत अच्छा लगता है ना कि हाँ लोग इतने लोग इंटरेस्टेड हैं। अब ठीक है आपने वीडियो देख लिया और आपने कुछ भी रिएक्ट नहीं किया तो मुझे इतना पता नहीं चलेगा, फिर मन भी नहीं करता है, ठीक है, बनाने का वीडियोस। और पी वाई क्यू के लिए एक जो बुक है वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये वाली वीडियो, ये वाली जो बुक है ये मुझे बहुत सही लगी, देखिए पी वाई क्यू के लिए। जब मैंने एग्ज़ाम दिया था लास्ट ईयर तो मैंने तो साइट से मैंने आपको जैसा बताया कि डायरेक्ट क्वेश्चंस निकाल लिए थे लास्ट के दो तीन साल के, वही सॉल्व कर लिए थे और उसमें से काफ़ी क्वेश्चंस फंस भी गए थे। बट मुझे ये बुक बहुत सही लगी क्योंकि इसमें देखिए सारे एग्ज़ाम्स हैं और इसमें सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा अगर आप उत्तराखंड का जीके आपको नहीं पता है उसमें, ठीक है। जैसे इसमें अब ये बहुत बच्चों को डाउट होगा कि सारे पेपर्स नहीं दे रखे हैं, बारह सोलह इक्कीस दे रखा है, फिर अट्ठारह उन्नीस इक्कीस, ऐसा नहीं है, इसमें सारे दे रखे हैं। बट उत्तराखंड में ना बहुत बहुत टाइम बाद एग्जाम्स होते हैं। जैसे Uttarakhand PCS का ही पहले बारह में आया था नोटिफिकेशन, फिर सोलह में आया, फिर इक्कीस वाल इक्कीस में आया नोटिफिकेशन। अब देखिए इक्कीस में नोटिफिकेशन आया, फिर बाईस में उसका प्रीलिम्स हुआ, तेईस में उसका मेंस हुआ, और अब कहीं जाके चौबीस में अभी इंटरव्यू का मतलब डेट आएगी जून वगैरह में। तो इसलिए उसमें ना बहुत टाइम्स में होती हैं जो क्लियर होती है ना वैकेंसी, हर वैकेंसी का लगभग लगभग यही हाल है वहाँ पे। इसमें इस तरीके से क्वेश्चन दे रखे हैं, जैसे एंशिएंट का होगा ना क्वेश्चन, तो एंशिएंट के जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो सारे एग्जाम्स में जो कि फर्स्ट पेज पे आपको मिल जाएंगे, जो अभी हमने दिखाए सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन जितने भी आए होंगे सौ दो डेढ़ सौ क्वेश्चन पहले एंशिएंट के हैं, फिर मिडिवल के हैं, फिर आपके modern history के हैं, फिर पॉलिटी का भी इस, इस तरीके से है, ठीक है। जैसे देखिए ये इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस हैं, अभी कंटिन्यू इन्वायरमेंट के हैं जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सारे एग्जाम्स में। फिर ज्योग्राफी है, सबसे बढ़िया मुझे लगा ये उत्तराखंड वाला पोर्शन। इसमें दिए हैं उत्तराखंड के लगभग 500 क्वेश्चन जो कि अलग अलग इन्हीं एग्जाम्स में आए हुए हैं, जो कि हमने फर्स्ट पेज पे दिखाया आपको। और अगर आप ये 500 क्वेश्चन लगा लेंगे ना भैया, 500 क्वेश्चन में अगर आपके क्वेश्चन आ रहे हैं 40-45 क्वेश्चन आ रहे हैं, जीके के अगर 40 क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैं गारंटी दे सकती हूँ कि आपके 30 क्वेश्चन यहीं से आएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आगे नहीं जाएगा अगर वन लाइनर ही रहा उसका एग्जाम का पैटर्न मोस्ट जो कि रहेगा 90% वन लाइनर, टेन चलो टेन परसेंट क्वेश्चन डाल देंगे वो स्टेटमेंट के। तो ये इससे उत्तराखंड का जीके वाला आपका यहाँ से मोस्टली कवर हो जाएगा। बाकी आप बुक देख चाहें तो बुक ले लीजिएगा जो दिखाई आपको, और जो लिंक है वो आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए इसमें लगभग कितने हैं, पंद्रह पाँच सौ क्वेश्चन हैं उत्तराखंड उत्तराखंड रिलेटेड ही, फोर नाइन्टी थ्री, हाँ फोर नाइन्टी थ्री क्वेश्चन हैं उत्तराखंड रिलेटेड, ठीक है। तो ये रहा आपका उत्तराखंड का स्पेशल। देखिए सिर्फ ना पढ़ लो आप उत्तराखंड, अगर आपको कुछ नहीं करना चाह रहे हो ना उत्तराखंड के लिए, तो यार आप बस ये उत्तराखंड वाली बुक मंगा लो, पी वाई क्यू वाली, इसमें 500 क्वेश्चन है वो कर लो, क्योंकि उत्तराखंड का करना तो पड़ेगा ना जीके। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अब हमारा बचता है सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर। मैं आपको फिर से याद दिला देती हूँ, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक करना और प्लीज़ मुझे बताना कमेंट बॉक्स में कि कैसा लगा वीडियो, कैसा लगा आपको पूरा जो Strategy video है ये, ठीक है। कोई कमी रह गई हो तो प्लीज़ वो भी सजेस्ट करना। करंट अफेयर आप जैसे कोई भी जो मैगजीन फॉलो करते हैं अपने स्टेट एग्जाम के लिए वही फॉलो करिए। इसमें award, appointment, important days, defence summit, agreement, schemes and campaign और स्पोर्ट्स। अवार्ड अवार्ड से और स्पोर्ट्स से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, दो दो तीन तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। मतलब ज़्यादा ही आ जाते हैं, तीन इसमें तीन चार क्वेश्चन इसके आ जाएंगे, दो तीन क्वेश्चन इसके आ जाएंगे, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। और लास्ट का सिक्स मंथ का इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लास्ट का सिक्स मंथ का है, जैसे कि अगर एग्ज़ाम है ये जुलाई का तो आप जनवरी से कर लीजिए। और आप अच्छा, आपके जो नोबेल प्राइज़ हुए थे वो नवंबर में हुए थे ना, आई थिंक नवंबर या अक्टूबर में होते हैं डिक्लेयर, तो वो ज़रूर करिएगा। नोबेल प्राइज़ हो गया, ऑस्कर प्राइज़ हो गया, बुकर प्राइज़ हो गया, वो तो आपको ज़रूर करना है, ठीक है। उत्तराखंड का करंट अफेयर से जैसे कि लास्ट ईयर भी आए थे क्वेश्चन, तो अब तो ठीक है, आप छः से सात नहीं तो दस क्वेश्चन मान लो। कुछ बच्चे क्या करते हैं, नहीं करते हैं, उन्हें लगता है कि यार कहाँ से पढ़े हैं, क्योंकि हिंदी का तो बहुत मटेरियल मिल जाता है आपको ऑनलाइन, बट इंग्लिश का थोड़ा सा इशू हो जाता है। तो आप बजट और इकोनॉमिक इकोनॉमिक सर्वे कर लो, ठीक है, इससे ही आपके दो दो तीन क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट भी, ठीक है, ठीक है, फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट, सेंसस ये कर लो, इससे आपके काफ़ी क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। हालांकि करंट अफेयर में नहीं आता सेंसस, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे बता दिया आपको। अगर आप छोड़ना चाहें, बहुत से बच्चे छोड़ देते हैं, उन्हें इतना भरोसा होता है कि यार हमने हम कर लेंगे, क्योंकि इसमें नेगेटिव भी वन फोर्थ है। लेकिन हाँ, बिल्कुल छोड़ने का मैं आपको सजेशन नहीं दूंगी, कुछ क्वेश्चन तो आपका लगा के ही जाइएगा। आपको जब एग्जाम आने वाला होता है ना तो बहुत सारे चैनल्स प्रोवाइड करा देते हैं। और रही बात मेरी कि मैं प्रोवाइड कराऊंगी या नहीं कराऊंगी, तो गाइस देखिए एग्जाम्स बहुत ज़्यादा हैं जून जुलाई अगस्त में, तो इट डिपेंड्स ऑन टाइम, अगर ऐसा कुछ होगा तो आपको बता दिया जाएगा पहले, ठीक है। मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगी अगर आप लोग चाहेंगे तो, कि कौन से जो है चैनल का, यूट्यूब चैनल का करंट अफेयर ठीक है थोड़ा सा, वो हम बता देंगे। अगर आपका है कि मुझे ये एग्ज़ाम क्लियर ही करना है तो देखिए आपके जो प्रायोरिटी सब्जेक्ट्स होते होने चाहिए ना, वो ये होना चाहिए, first of all is current affair, then is Uttarakhand special. आप कर लेंगे ना चालीस पैंतालीस नहीं, मतलब ये तो मैंने कम से कम क्वेश्चन बताए हैं आपको, आपके यहाँ से कवर हो जाएंगे लगभग पचास क्वेश्चन। फिर ठीक है आप फोर्टी फोर्टी फाइव मान लीजिए। देन आप करिए साइंस, पॉलिटी, हिस्ट्री, सिर्फ और सिर्फ Lucent से और पी वाई क्यू, ठीक है, प्लस पी वाई क्यू तो करने ही करने हैं आपको, ठीक है। यहाँ से हो जाएंगे आपके चालीस पैंतालीस, ये भी मैंने कम से कम क्वेश्चन बताए। फिर ज्योग्राफी इन्वायरमेंट कर लो, फिर ज्योग्राफी इन्वायरमेंट कर लो, इकोनॉमिक्स एंड यू Uttarakhand का करंट कर लो, ठीक है। बस ये आपका होने चाहिए प्रायोरिटी सब्जेक्ट्स। और आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो। देखिए मैंने आपको जैसे बोला कि अगर आप लोग करेंगे सपोर्ट और लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, मुझे बताएंगे कि हाँ चाहिए वीडियो, तो कोशिश कर सकते हैं दस से बारह वीडियो लाने की, दस से पंद्रह मिनट की। बट आप लोग बोलेंगे यार तभी करेंगे, ऐसा नहीं होता ना कि आप लोग ना कमेंट करते हो ना लाइक करते हो, ऐसा अच्छा नहीं लगता। And all the best for your exams. देखिए Uttarakhand का एग्ज़ाम ना आप बहुत अच्छे से कवर कर, अच्छे से क्लियर कर सकते हैं अगर आप right strategy, right book list वगैरह आपके पास हो तो। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को फॉर अदर एग्ज़ाम अपडेट्स। बस ये था वीडियो, ठीक है। बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कि कैसा लगा। All the best, take care.